वेल्कम गाइस गूड मॉर्णिंग्स अमारी यूटुब चैनल पर आपका स्वागत है कल हमने जो मतवपुन टॉपिक डिसकस क्या था मांग की अवधार्ना उसके कल हमने क्या चैनल पड़ा था मांग का अर्थ पड़ा था मांग तालिका मांग वक्रा और आज हम क्यों में वाले गता उन में पहला वाक्णा था व्सटू की स्वयम की की मट वे इतना म सब जानते हैं वे स्वाधिक कीमत कि कम ही करेंगे जैसे इसकी प्राइज कम होगी कम होगी तो उसका उपभूग में क्या करेंगे ब्रदी करेंगे एक स्वविवेक उपभूग तक क्या चाहता है काम से कम वे में अधिक उपभूग कम से कम एक्स्पेंचेश करें और मैक्जिमम कंजूम करें यह एक स्वविवेक स्वविवेक सिल व्यक्ति का स्वभा होता है हम इसमें जो समाज का सबसे निचला वर्ग है उस वर्ग को लेकर बात करते हैं वह विवेक सिल व्यक्ति का जा सकता है वो क्या करेगा जो वस्तु अगर 10 रुपे में मिल रहे हैं और कहीं जगा 8 रुपे में मिलेगी तो वो क्या करेगा 8 रुपे वाली वस्तु लेके आए या ना की 10 रुपे वाली वस्तु लेके आएगा यानि क्यानेकार्थ क्या हुआ जब वस्तु की कीमत में कमी होगी तो उस परकार की वस्तु की मांग में क्या होगी व्रदी होगी अगर उस वस्तु की प्राइज में अगर व्रदी हो जाती है तो क्या करेगा उबुगता उस वस्तु का उबुग क्या करेगा काम करेगा और इस बिंदू में हम क्या लिख सकते हैं वह जब किसी वस्तु की किमत में व्रद्धी होने पर उस वस्तु की मांग में कमी होगी उसी प्रकार अगर वस्तु की किमत में कमी होने पर उस वस्तु का उपभोग में व्रद्धी करेगा हाने कहने का मतलब क्या हुआ वस्तु की कीमत वस्तु की कीमत और उसके उपभोग में परतिलों समन्द होता है अगर कीमत गटेगी तो उसकी मांग बढ़ेगी और कीमत में वरद्धी होगी तो मांग गट जाएगी अगर दूसरा मिंदू लेते हैं उपभोगता की आए उपभोगता क्या है मान लो हम एक उपभोगता है या व्यक्ति ले लो की आए अपनी इंकम के बारे में लेते हैं अपनी इंकम क्या है अपनी आए कितनी है यानि किसी वस्तु के उबोग के बारे में हम व्यक्ति की इंकम पर निर्पर करता है क्या करता है व्यक्ति की इंकम पर निर्पर करता है अगर व्यक्ति की इंकम जादा होगी तो क्या करेगा अधिक वस्तु की मांग करेगा अगर व्यक्ति की income कम होगी तो क्या करेगा वस्तू की मांग कम करेगा इस दिर्मेर क्या होगा उप वोक्ता की आए ववस्तू की मांग में मांग में धनात्मक संबंद होगा क्या होगा धनात्मक संबंद होगा खांई बूप वों तक आये में व्रदी तो क्या करेगा उप बूप में व्रदी करेगा उपभोग में वर्दी करेगा तो इससे क्या होगी उद्वस्तु की मांग बढ़ेगी क्या होगी मांग बढ़ेगी अब देखो इसका वक्र देखो दनात्मक समंदिर साथा है O X और Y अब देखो यहाँ पर इसका बता गया है आए दर्शा ही गई है वह यहाँ पर बताया है उपभोग जैसे जैसे इसकी इंकम बढ़ रही है वैसे वैसे उपभोग करने की मात्रा क्या हो रही है बढ़ रही है अगर उसकी आए घट रही होगी तो यह बताएगा कि इसका उपभोग भी घट रहा है तिसरा विंदू लेते हैं संबंधित वस्तु अपना तिसरा विंदू है संबंधित वस्तु अब देखो संबंधित वस्तु दो परकार के होगी इसमें एक वस्तो उपन लेंगे पूरक वस्तु सप्लिमेंटे आईटाम दूसरी होगी परति इस्तापन वस्तु अब देखो पूरक वस्तु क्या है और परति इस्तापन वस्तु क्या है संबंधित वस्तु तो लिए हमें कि संबंधित वस्तु का मांग पर क्या परवाब पड़ेगा अब दो वस्तु बताए यह पुरा क् वस्तु है क्या ही एक दूसरे के साथ ईसका उपोग और पूर वस्तू को आपकर लगे कि एक-वस्तु का उब्भाग 오늘도 करने के लिए हमें उसके साथ दूसरी वस्तू का उभूग भी करना जुरूरी है जह एक्जाम्पल तोर पर लते हैं का और पेट्रोल पैन और साई पैन और इंक अगर पैन आपके पास है पैन की निपल पर अगर इंक नहीं है तो आप उस पैन का उभूग नहीं कर सकते हैं जैसे बल्ला और गैन एक और एक्जामपल लेते हैं आपके पास बल्ला लेकिन गैन नहीं है तो बल्ला का उपभोग नहीं कर पाऊगे यानि कि पूरक वस्तु ये क्या कहलाती है पूरक वस्तु वे वस्तु हैं जिनका उपभोग हम साथ साथ करते हैं वे प जिनका उपवोग एक साथ करते हैं पूरक बस्तु कहलाती है अब पूरक बस्तु कहला अब इसका प्राइस का उपवोग में क्या अंतर हुआ है अब मान लो कार और पेट्रोल का एक्जामपल लेते हैं पहले व्यक्ति अपने घर से ऑफिस जाने के दूरी कितनी है ज्यादा लिश्ट ने दो किलमेटर है तो अब जिस समय पैट्रोल 40 रुपे पर लिटर था तब वो बाई कार जा रहा था अपने ऑफिस दो किलमेटर का पर सफ़र कार से क्या कर रहा था अब 40 रुपे केदर 50 रुपे पर लिटर हो जाता है तो व्यक्ति क्या करेगा कार का उपभोग कम करेगा यानी पैटरोल की प्राइस बढ़ने से कार का उपभोग क्या हो गया कम हो गया अगर 40 के दिया प्राइस से पूरक वस्तु में किसी एक वस्तु की कीमत में व्रदी या कमी होने पर जो प्रवाद दूसरी वस्तु पर पढ़ता है वह अपनी क्या कहलाएगी पूरक वस्तु कहलाएगी आप आता है दूसरा पॉट है इस्तानापन वस्तु परती इस्ताफित वस्तु अब देखो प्रति-प्रति-प्रति-प्रति-प्रति-प्रति-प्रति-प्रति-प्रति-प्रति-प्रति-प्रति-प्रति-प्रति-प्रति-प्रति-प्रति-प्रति-प्रति-प्रति-प्रति-प्रति-प्रति-प्रति-प्रति-प्रति-प्रति-प्रति-प्रति-प्रति-प्रति-प्रति यानि दो बस्तू लेते हैं एक्जाम्पल दपर चाय और कोफी लेते हैं दो बस्तू लेते हैं आप देखो शुरुवात इसन में दस रुपे कप और दस रुपे कप दो चाय और कोफी के पर कप अब देखो 20 रुपे पर कप होने के काराण यहां 20 लोग को बोग कर रहे हैं तो यहां कितने हो जाएंगे 10 प्रक्ति यूज़ करेंगे यहां कितना करेंगे 30 रुपए 30 लोग करेंगे कारण क्या अब जब चाय 10 रुपए के अंदर 20 लोग यूज़ कर रहे हैं कौफी 10 रुपए के अंदर 20 लोग यूज़ कर रहे हैं ल क्या है सबाइब क्या होगा कौतफी के आधी होगा चाइग को चोड दिया यिक यह का mतलब क्या एक वस्तु की अगर कि किक फृट समय होने पर 2 वस्तु की मांग वो न की अधलती है प्रतिस्ताव पत्रिफस दियुट Inc जब अन्य बाते हैं इस्तिर रहने पर जब किसी एक वस्तो की कीमत में ब्रदी होने पर दूसरी वस्तो की मांग में ब्रदी होना परीबास बोले अन्य बाते इस्तिर ने अन्य बाते क्या हैं अन्य बाते क्या हैं कल हमने जो अपने फिछले वीडियो में क्या पढ़ाता हैं मांग को प्रवावित करने वाले तत्व पढ़े दे उसके अंदर क्या बता प्रयाप दीचा सकती थी आपसे साधान यानि प्रयाप मात्रा में धन और त्यालिन की प्रवती फैसन दूसरी यह वह बात क्या होती हैं इस ती रहती है उसमें इसमें केवल कीमत का फ़ैंटर होता हैं केमत बढ़ती और BBQ जो हैं तत्व हैं मांग के वह क्या रहता है इस ती रहते अब क्यमत में वर्दि हुई है किसी एक वस्तू पे यह example अभी बता एक मैंने चाहे और कॉफी का अगर चाहे की प्राइस के अंदर बिड़ोत्री हुई है उस बिड़ोत्री होने के कारण कॉफी की मांग में वर्दी हुई है अगर इसके विपरित देख ले कॉफी की प्राइस में वर्दी होगी तो चाहे की मांग में वर्दी हो जाएगी अब दो पूरदापबस्तु का डाइग्राम मांग वक्र कैसा होगा प्रश्ण पूछ ले जो कंपेटेशन एक्जाम है सीयेविटी फॉंडेशन पर्स्ट गेड़ और जूनिर अकाउंटेड उनके अंदर एक ही प्रश्ण पूछ जाता है पूरदाफंक पूरदा वस्तु का मांग व क्योंकि दोनों वस्तुएं एक साथ उपवक की जाती हैं अगर एक में व्रदी होगी तो दूसरे में भी कमी होगी आनि जैसे एक वस्तु का बियेवर होता है उसी पर का दूसरे वस्तु का बियेवर होगा कॉंटिटी और मात्रा और प्राइस जैसे प्राइस बड़े उसकी मात्रा कम होगे प्राइस में देखो यहाँ देखो पहले क्या थी प्राइस यहां मालो कि कि अपने डिए दिया क्यू और व् आप देखो यह प्राइस थी तब 2 वस्तों के उप्भू करें था रे। अब देखो प्राइज बड़े कितने हो गई भी हो गई तो इसका उपूग क्या हो गया क्यों वन हो गया यानि कि प्राइज में व्रदी हुई है तो इसको उपूग में क्या हुई है कम हुई है अब परते हिस्तापन वस्तु होगा क्या होगा रहे ला मांग वक्र क्या होगा दनात्म कोगा करेंikes और का अब देखो कॉफी की प्राइस और चाय की प्राइस किना उसी प्रकार एक दूसरे बस्तू क्या करेंगी अपस में प्रतेयां करेंगे अब देखो भवकोश्य के प्रत्यांग ससा आए आव देखो अपने प्रतिपा वस्तु के डाइग्राम क्या होता है धनात्मक होगा कॉफी और चाय आप देखो जिस परकाама भीवर कर रहा है प्राइस कॉफी और चाय की उसी परकाई भीवर की देख लो प्राइस बढ़ रही है कॉफी की प्राइस बढ़ी है चाहा की प्राइज देखो काफी और चाह की प्राइज देख लो एक वस्तू की प्राइज बढ़ रही है तो दूसरी वस्तू की मांग में वर्थी हो जाएगी यानि कि एक दूसरे पर आपस में जुड़ी भी होती है अब अपने लटें अंतीम मिन्दू बवस्य की प्रत्यांसा आनि कि बवस्य की सिंदा बवस्य की सिंदा किसको नहीं होती है एक इस्ट्डियन को होती है एक बिस्नेसमेन को भी होती है एक आम आदमी जो किसान है उसको भी बवस्य के बारे में क्या होती है सिंदा रहती है टंसर रहता है अब एक उप बुगता को बवश्य के बारे में क्या संगता है बवश्य के प्रत्यांग सा क्या है अगर आपको किसी एक गली अमोले में जाके बोल दो कि नमक की पराई 50 रुपे किलो हो रही है क्या हो रही है नमक की पराई 50 रुपे किलो हो रही है तो लोग क्या करेंगे एक नमक को ही खरिदने के लिए तत्पर होंगे, नमक की मांग सबसे अधी करेंगे, आने कि बवस्य की कीमत को देखते हुए उद वस्तु की मांग में क्या होती है, वर्दिवार कमी होते हैं, क्या लिकेंगे? अन्य बाते इस्तिर रहने पर, जब किसी वस्तु की कीमत या श्टॉप बवस्य में वर्दि होने होने या कमी होने की आकांचा से उद वस्तु की मांग में वर्दि और वर्दि या कमी होगी, आनि व्यक्ति को बवस्य की सिंता रहती हैं, अगर एक बार कोई बोल दें, सोने के भाव हैं आज 20,000 रुपे होगे हैं, तो एक साथ लोग खरीदने के लिए उमडेंगे, अगर बोल दें का आने वाला समय में सोना एक लाग रुपे होने वाला हैं, लेकि 15 रुपे प्राइज हैं तो भी लोग खरीदेंगे, अब यह आने बाद समय 20,000 रुपे होगा तो इस पच्चाज जर प्राइस पर सोना गोल्ड खरीदने के लिए लोग कोई त्यार नहीं होगा तो उसी प्रहर क्या है बवसी की सिंता रहती है अगर बोल दे खाद्यान का इस्टॉक वरतमान में देश में इतना है इस बार पैदावार कम मोही हैं इस कारण ग्यों या बाद भाव में कीमत में अधिक वर्दि होगी तो लोग क्या करेंगे अपने बवसी की सिंता में इस बाद करेंगे या प्राइस गिरने वाले होगी तो वस्तू को नेखे देगा